बहुत सारे लोग तमाम क्वेश्चन कर रहे थे कि यदि IGNOU प्रमोट कर देती है सभी विद्यार्थियों को तो क्या सर्टिफिकेट की Value होगी या नहीं होगी। तो आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं कि जो Promoted को लेकर जो सर्टिफिकेट हम सभी को प्रोवाइड होने वाले IGNOU के द्वारा, कि वो सर्टिफिकेट का मान्यता कहाँ तक होंगे, क्या इससे हमें नौकरी मिल पाएगी, क्या इससे हमें जॉब मिलेगी, क्या इससे हम हाईएस्ट क्वालिफिकेशन में, क्या हम दूसरे संस्थाओं में, क्या हम दूसरे यूनिवर्सिटियों में जाकर अपनी हायर क्वालिफिकेशन में हम पढ़ने के लिए हमारा सर्टिफिकेट कितना तक Value होगा, यह भी हम आज इस वीडियो में बताने वाले हैं। क्या 50% होगी, 80% होगी, 60% होगी, कितने परसेंटेज होगी, उसी के विषय में ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर बात करने वाले। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, आपको बहुत ही इंटरेस्टेड और काफ़ी मज़ेदार वीडियो आपको बनने वाले हैं और आपको जानकारी है बहुत ही अच्छे लगेंगे, इसीलिए वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिए, क्योंकि आने वाले वीडियो को आप आसानी से देख सकते हैं। सोचिए कि बाद में हम करें तो आप बाद में भूल सकते हैं, इसीलिए जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आपको बताते हैं दोस्तों, सबसे पहले जो है परीक्षा का जो मोड होता है वो कितने प्रकार के होते हैं। जैसे कि परीक्षा का मोड जो होते हैं दोस्तों बहुत प्रकार के होते हैं, ठीक है। फाइनल परीक्षा होता है, मिड सेमेस्टर का परीक्षा होता है, उसके बाद मिड एग्जामिनेशन भी होता है, सप्लीमेंट्री होता है, कप्लीमेंट्री होता है। तो अलग-अलग प्रकार का अलग-अलग परीक्षा का जो है नाम लिखा रहता है। फिर बोर्ड का भी नाम, नाम लिखा रहता है, CBSE board, Bihar board, Jharkhand board, Maharashtra board, अलग-अलग प्रकार का यूनिवर्सिटी भी होते हैं, ये Delhi university, Ranchi university, Patna university, तो अलग-अलग प्रकार का हर एक प्रकार का यूनिवर्सिटी भी अलग-अलग होते हैं। तो क्या इन सभी का जो है वैलिड एक होता है कि वैलिड डिफरेंट होता है, आज इसी के विषय में बात करेंगे और अंतिम में बताएंगे कि जो IGNOU के द्वारा जो हमें प्रमोट का जो सर्टिफिकेट जो प्रोवाइड किया जा रहा है IGNOU के द्वारा, वो कितने परसेंट हमें काम आने वाले हैं, नौकरी में हमें प्राप्त होंगे या नहीं प्राप्त होंगे, इसी के विषय में हम आज ज़बरदस्त तरीके से आपको बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बताते हैं। तो सबसे पहले बता दें दोस्तों, जब कभी भी कोई भी यूनिवर्सिटी किसी भी एग्जामिनेशन के लिए जब प्रोवाइड करती है सर्टिफिकेट या मार्कशीट, उसमें कभी भी यह नहीं लिखा रहता है कि सप्लीमेंट्री हो कि कप्लीमेंट्री है, ये चीज़ नहीं लिखा रहता। दूसरी बात, जब कभी भी दोस्तों कोई भी, आ, कोई भी गवर्नमेंट वैकेंसी जब आती है, कोई भी नौकरी का जब वैकेंसी जब निकलते हैं, तो उस वैकेंसी पर भी यह नहीं लिखा रहता है कि CBSE बोर्ड वाले ही भर सकते हैं या फिजिक्स ऑनर्स किए वो भी वही भर सकते हैं, हिस्ट्री ऑनर्स किए वो ही भर सकते हैं, या केमिस्ट्री ऑनर्स किए यही भर सकते हैं। ऐसा कहीं पर भी किसी भी प्रकार का कोई भी गवर्नमेंट नौकरी में नहीं लिखा रहता। पहला मुद्दा यह चीज़ जान लीजिएगा। और उसमें यह भी मेंशन नहीं होता कि इसी बोर्ड वाले ही स्टूडेंट जो है फिल कर सकते हैं, इस बात को भी आप सभी जान लीजिएगा। यानी कि दोस्तों कुछ ही एक वैकेंसियाँ होती है जिसमें साइंस वैलिड होता है, यानी सर्टिफिकेट जो होता है आपका सर्टिफिकेट जो वैलिड होता है कि इसी इसी सब्जेक्ट में ही आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, दूसरे सब्जेक्ट में सर्टिफिकेट होगा तो उसका वैलिड नहीं होगा। लेकिन दोस्तों मैक्सिमम यानी 90 परसेंट ऐसे नौकरियां होते हैं जिसमें सिर्फ सिर्फ लिखा रहता है कि ग्रेजुएशन होना चाहिए 60 परसेंट, पी जी होना चाहिए 50 परसेंट, इस प्रकार से लिखा रहता है। और वहाँ पर यह भी नहीं लिखा रहता है कि सप्लीमेंट्री वाले नहीं भर सकते हैं या कप्लीमेंट्री वाले नहीं भर सकते, सिर्फ जो फाइनल परीक्षा दी वही भर सकते हैं। तो ऐसा कुछ भी नहीं। जब आपका दोस्तों जब आपका मार्कशीट जब कट के आएगा, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, जब आपका मार्कशीट जब कट के आएगा तो उसमें यह नहीं लिखा रहेगा कि इसमें जो है IGNOU सभी को प्रमोट किया है इसीलिए इसका जो वैलिड कम होगा, ऐसा कभी भी जो है नहीं लिखा रहेगा जब आपका मार्कशीट जब कट के आएगा। तो सिंपल सा जैसे आपका और भी जैसे सर्टिफिकेट होता है IGNOU का, सेम सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको प्रोवाइड होने वाले, कोई अलग सर्टिफिकेट आपको नहीं दिया जाएगा। ऐसा नहीं कि स्पेशल प्रमोट जो कर रहे विद्यार्थी उसके लिए हम स्पेशल सर्टिफिकेट बनाएंगे, ऐसा कहीं पर भी IGNOU आपको नहीं देने वाली। और जहाँ तक वैलिड का बात है दोस्तों, आपका वैलिड हंड्रेड परसेंट वैलिड आपका होगा। जैसे पहले वैलिड होते थे सर्टिफिकेट के, उसी तरह से आज भी वैल्यू उतने ही वैल्यू आपका सर्टिफिकेट को होगा। तो आशा करते हैं कि यह वीडियो से भी आप सभी अच्छे जानकारी हासिल किए कि सर्टिफिकेट का क्या वैल्यू होगा प्रमोट अगर करता है तो, क्योंकि हम तो परीक्षा तो दिए नहीं है, तो क्या हमें सर्टिफिकेट का वैल्यू होगा या नहीं होगा। तो आई होप दोस्तों कि आपको यह वीडियो का जानकारी मिल चुका है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। अगर अभी भी कोई मन में क्वेश्चन हो, कोई दिल में क्वेश्चन हो, तो आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं ताकि हम आपको बताएंगे आपके सवालों का जवाब। वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.